एक गाउं में चुडैल आदमियों को उठा कर ले जाने लगी जिसके डर से गाउंवालों ने घर से बाहर निकलना ही बंद कर दिया चुडैल को शिकार ना मिलने पर उसने एक सुन्दर औरत का रूप ले लिया और रेडी पर दोसे लेकर पुरे गाउं में घूमने लगी दोसा ले लो दोसा दोसे वाली दोसा ले लो दोसा अरे ये हमारे गाउं में दोसा बेचने वाली आने लगी क्या है जी इससे पहले तो कभी इस गाउं में नहीं देखा इसे चुडैल ने नहीं पकड़ा किया इसे अरे वो औरत है और चुडैल तो सिर्फ आदमियों को ही पकड़ रही है ना, इतनी सुन्दर औरत को तो चुड़ायल बिल्कुल नहीं पकड़ने वाली क्या, क्या कहा सुन्दर, आज तक तक तुमने मेरी तो इतनी तारीफ नहीं की अरे मैं तो ऐसे ही कह रहा था, रिमा तुम गुस्सा क्यों होती हो, चलो आज तुम्हें डोसा खेलाता हूँ, आओ चलो मुझे नहीं खाना, तुम ही जा, मैं घर पर ही ठीक हूँ ओ हो, ठीक है, मैं जाता हूँ, अरे डोसे वाली, जरा डोसा तो खेलाओ, लेकिन एक बात पताओ, तुम्हें पहले तो कभी नहीं देखा इस काओं में, तुम क्या नई हो हाँ, मैं नई हूँ इस काओं में, पहले मैं दूसरे काओं में रहती थी, वहाँ मेरे डोसे बहुत चलते थे, हम कल ही आएं हैं इस काओं में, आप खाकर देखो, बहुत ही अच्छे है फिर वो खाकर अपने घर चला जाता है, और ऐसे ही चुडैल रोज आने लगती है सारे गाओं में उसका सांभर डोसा बहुत ही पसंद किया जाने लगता है, और गाओं वाले फिर से घर से बाहर निकलना शुरू कर देते हैं अब तो इन काओं वालों को मुझ पर विश्वास होने लगा है, और चुडैल के बारे में ये सब भूल चुके अब मैं अपना शिकार करना शुरू कर सकती हूँ अगले दिन चुडैल फिर से औरत का रूप ले लेती है दोसे वाली दोसे दोसे वाली अरे रीमा बेहन वो देखो आगई दोसे वाली चलो खाते हैं नई मेरा गल आज खराब है तुम मेरे पती देव को ले जाओ आज खाने के लिए इन्हें ये दोसे वाली वैसे भी बहुत पसंद है ओहो तुम अब तक नारास हो चलो पूजा भाभी चलो चलो राजु भाई मैं रीमा डार्लिंग के लिए घर पे ही ले आओंगा फिर तीनो जाते हैं और दोसा खाते ही वहीं बेहोश होकर गिर जाते हैं अरे मुझे चक्कर आ रहा है अरे अ अ अ अ अ गिर गए तीनो ये औरत मेरे किसी काम की नहीं है इन दोनों आदमियों को उठा लेती हूँ फिर चुडैल अपने असली रूप में आ जाती है और हरिया और राजु को उठा कर ले जाती है उधर कुछ तेर बाद हरिया की बीवी रीमा बाहर आती है तो पूजा को बेहोश पाती है अरे पूजा क्या हुआ फिर रीमा पूजा के मुँपर पानी डाल कर उसे होश मिलाती है और उससे पूछती है अरे मुझे क्या हुआ था मुझे कुछ याद नहीं हमारे पदी कहां चले गए यहीं तो थे तुम्हारे साथ फिर दोनों मिल कर उन दोनों को गाव में ढूटती है पर दोनों कहीं नहीं में रूते हो सकता है खेतों में चले गए हूँ शाम को वापिस घर आ जाएंगे इतना बूल कर दोनों अपने अपने घर चली जाती है और दूसरी तरफ चुडैल, हरिया और राजु को अपनी गुफा में ले जाती है और एक पिंज्रे में कैद कर देती है जहां उसने और भी आद्मियों को रखा होता है अरे हरिया भाई, और राजू को भी इस चुड़ायल ने पकड़ दिया, अरे तेरा नास मिटे चुड़ायल, हमारे गाउं में कोई मर्द को नहीं छोड़ेगी क्या? चुप करो, और चलो खाना बनाओ मेरे लिए सब मर्द मिलकर, अपनी भीवियों से बहुत सेवा करवा चुके हो, अब मेरी सेवा करो, और जैसे ही तुम लोग पचास हो जाओगे, मैं तुम सेब को मार डालूंगी, हाँ, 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 अरे लेकिन हमें मारना क्यो चाहत हो, हमने तुम्हारा क्या फिगाणा है, ये मत सोचो, चलो, चल्दी से ये बकरा बनाओ मेरे ले राजू, फिर चुडएल एक लाश के पास जाती है, वो लाश उसके पती की होती है, राहुल मैं तुम्हें चल्दी जिन्दा कर लूंगी, बस अब मुझे कुछी आदमियों की जरूरत है, ऐसा बोलकर चुडएल फिर से गाउं जाती है, और डोसे बेचना चालू कर देती है, तभी एक गाउं वाला डोसा खाते ही बेहोश हो जाता है, और डोसे वाली चुडएल रूप में आ जाती है, और उस गाउं वाले को भी उठा कर ले जाती है, तभी उसकी वाली तो चुडैल निकली रीमा बेहन हमें इसका पीछा करना होगा कई हमारे पती को भी इसने तो नहीं गायब किया फिर वो छुपकर चुडैल का पीछा करती हैं और चुडैल की गुफा में पहुँच जाती है वहाँ का नजारा देखकर उनकी आखे फटी की फटी रह जाती है गाव के बहुत सारे आदमी एक पिंच्रे में बंद होते है अरे नहीं मेरा राजु वो रहा रब आदमी जो गायब हुए जा रहे है वो सब यहाँ है हे भगवान मेरा हरिया भी है यहां तो मतलब इसी चुडैल ने गाव के आदमें को कैद कर रखा है लेकिन क्यों अरे बेहनो अभी यहां से चलो उस नास मिटी चुडैल ने अगर हमें देख लिया तो हमें भी यहीं कैद कर देगी और हम अपने पतियों को कभी नहीं बचा पाएंगी चलो यहां से पिर सब वापस गाव आ जाती है और सब गाव वालों को डोसे वाली चुडैल की सच्चाई बताती है और सरपंच से मदद मांगती है अरे बाब रे ये तो बहुत बुरा हुआ अरे वो चुडैल अब हमको ना उठा ले जाए हम तो गाव का सबसे हैंडसम डड़का हूं क्या सरपंच जी मजाग का टाइम नहीं है ये वो देखो डोसे वाली चुडैल आ रही है मैं घर जाकर मशाल लेकर आती हूं सब औरतें अपने घर मशाले लेने चली जाती है अरे सरपंच जी आज आपको डोसा खाना है नाहीं नाहीं हमको नाहीं खाना डोसा तुमारा तुम जाओ डोसे वाली चली जाती है आज तक कोई शिकार नहीं मिला अरे सरपंच जी वो कहां गई अरे भाई हम बाल बाल बच गया वो गई, देखो, वो जा रही है चलो अब इसका पीछा करते हैं हमें अपने पत्यों को तो बचाना ही होगा अरे, नहीं, हम नहीं जाओंगा अभी मैं मरना नहीं चाहता तुम जाओ, मैं तो अभी जवान मर्द हूँ बुढ़ा कहीं का अरे, सरपंजी, सही कहा, आप तो अभी जवान हो आप यहीं बैठो, हम अपने पत्यों की जान बचाने जरूर जाएंगी चलो बेहनो फिर सभी गावालों की पत्निया मशाले लेकर चुडैल के पीछे जाती है अरे, भगवान, हमारी पत्नी को भेज दो अजी सुनते हो, देखो, हम आ गए हैं, हम तुम सब को बचा ले जाएंगे तभी शोर सुनकर चुडैल बहाँ आ जाती है तो तुम्हें मेरी असलियत का पता चली गया डोसे वाली चुडैल रूप में होती है, उसे बहुत गुसारा होता है चलो अच्छा है, तुम औरतों के सामने में अपने पती को जिन्दा करूँगी लेकिन तुम हमारे पतियों को क्यों मारना चाहती हो, तुम कौन हो रीमा, मेरी बहन तुम, वो देखो मेरे पती की लाश, तुम्हारे पतियों की बली चड़ाकर अपने पती को जिन्दा करूँगी रीमा जैसे ही उस लाश के पास जाती है तुमने मुझे बेहन क्यों कहा? अरे राहुल? ये तो राहुल के लाश है तुम, तुम कविता हो? हाँ रीमा, मेरी बेहन कविता ये सब क्या हो गया? तुम मर कैसे गई? तुम तो राहुल से शादी करके शहर गई और ये हरिया मेरे पती है तुम मेरे पती को मार कर अपने पती को जिन्दा करना चाहती हो मरा हुआ इंसान कभी जिन्दा नहीं होता मेरी बेहन चुडैल रोते हुए रीमा के गड़े लग चाती है हारी मा, तुमने सही का, मुझे नहीं पता था हरिया तुम्हारे पती है, तुम्हें हमने कितना ढूंडा, फिर माँ बाबा ने मेरी शादी हरिया से कर दी मेरा एकसिडेंट हो किया था, जिसमें हम दोनों मर गए, मैं चुडएल बन गई और अपने पती को जिन्दा करने के लिए, आज मुझ से बहुत बड़ी कलती हो जाती, मैं अनजाने में अपनी बेहन का ही सुहा गुजार देती, मुझे माफ कर दो मेरी बेहन, मुझे माफ कर तुम्हारी साथ बहुत बुरा हुआ, मैं तुम दोनों का अंतिम संसकार करूगी, जिससे तुम दोनों की आत्मा को मुक्ति मिल सके, फिर चुडएल सबके पतियों को आजाद कर देती है, और रीमा भी दोनों का अंतिम संसकार करके उन्हें मुक्ति दिला देती है